हेलो फ्रेंड्स, तो आज एक नया वीडियो मैं लेके आया हूँ और वो नया वीडियो है आपका economic survey 2022-23 मीन्स 22-23। तो आप सभी लोग जानते हैं कि Economic Survey एक बड़ा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हम काउंट करते हैं और जो आपको बड़ा रोल प्ले करता है GS 3 के आंसर्स में। हम साथ में बात करें तो आपके प्री ओरिएंटेड कुछ फैक्ट्स आपको मिलेंगे वहाँ पे, और इवन आप जब इंटरव्यू में आंसर देते हैं तो आपको वो अच्छी फ्रेमिंग, अच्छे पॉइंट्स मिल जाते हैं because it is an official document. तो इसमें टॉपिक कई सारे होते हैं, इसमें सोशल इश्यूज़ भी होंगे, इसमें प्राइस इन्फ्लेशन का इशू भी होगा, लेकिन जो मैंने आज इशू उठाया है वो है Agriculture. तो इस वीडियो को देखते देखते आपको पूरा Agriculture जो इशू है, जितने क्वेश्चन मेंस में आते हैं वो क्वेश्चन आपको पूरे बन जाएंगे। तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है क्योंकि पूरा वीडियो से आप मान के चलिए आपके मेंस में ऐसा कोई पार्ट नहीं बचेगा जो आपसे ना बने। Agriculture के जितने क्वेश्चंस होते हैं वो आपसे बन जाएंगे। तो क्या टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं कि क्या Progress हुई है Agriculture में, गवर्नमेंट के क्या स्टेप्स हैं, और ये स्टेप्स आप मान के चलिए ये एज it is question बनने वाले हैं प्री और मेंस में। तो हम बात करें तो then, आ, इसके बाद हम बात कर रहे हैं लाइक Millets. Millets आप जानती हैं एक पूरा प्रोग्राम चल रहा है। Then organic natural farming, government ने क्या स्टेप्स लिए हैं, अलाइड सेक्टर्स में क्या चल रहा है, then आपका Food Processing में क्या चल रहा है, एंड लास्ट में आपको शो करूंगा Previous Year Question mains के जो आए हैं, जो आप डायरेक्टली आंसर कर सकते हैं with the help of this government documents. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो मैंने कहा क्या Progress रही है, that is what is good science. तो सर्वे कहता है जो आपका economic Survey, आपको ऐसे ही कोट करना है आंसर में कि as per the economic survey, like इस प्रकार से हम आंसर लिखते हैं और इसी से मार्क्स भी बनते हैं। As per the economic survey 2022-23 आप ऐसा लिखेंगे, then you have to mention. तो क्या रिपोर्ट बोलती है, सर्वे क्या कहता है कि अगर हम 20-21 की बात करें जो हमारा पेंडेमिक का ईयर था, तो उसमें हमारा Agriculture का जो एक्सपोर्ट है वो आपको 18% ग्रो किया। तो it shows कि आपका एक बड़ा मार्केट आपको देखने को मिलता है कि हमने पेंडेमिक के दौरान भी एक्सपोर्ट्स हमारा 80% ग्रो किया, और लास्ट जो हमारा 2020-22 जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर था उसमें हमने पहली बार जीवन में हमने 50 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट किया। तो ये एक बड़ा अचीवमेंट है, आप मान के चलिए ये काफ़ी न्यूज़ में कवर भी हुआ था। जब भी आप आंसर लिखेंगे Agriculture को लेके, एक्सपोर्ट्स को लेके, तो कोट this data, ये डेटा बड़ा ज़रूरी है कि 50 बिलियन का हमने पहली बार टच किया है, it's a good sign. और तीसरा गुड साइन हमारे पास है कि लगातार food grains, oil seeds, pulses का जो प्रोडक्शन है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है, तो it's a good sign for us, क्योंकि पल्सेस, ऑयल सीड्स बड़ा रोल प्ले करते हैं आपके इम्पोर्ट बिल में। तो हम अगर इसको फिगर में देखें तो ये फिगर उन्होंने दिया हुआ है, ये आपको शो हो रहा है। लाइक 2014-15 में 252 आपका फूड ग्रेन्स था, now it reach three fifty, three fifteen.
मीन्स कंटिन्यूसली राइज हो रहा है। लास्ट ईयर 310 था तो लगातार राइज हो रहा है। ये आपको जो दिख रहा है, दिस इज़, हम टिपिकली बात करें तो ये आपका ऑयल सीड्स का है, this brown one, and this blue one is about pulses. तो ये कीप ऑन इंक्रीजिंग। तो आज आपकी पल्सेस जो है वो 28 के आसपास पहुँच गया है, है ना, और आपका जो ऑयल सीड्स है इट क्रॉस 35। तो इट शोज कि लगातार पिछले दस सात आठ साल की बात करें तो ट्रेंड क्या बोलता है, in last seven years you will find कि जो प्रोडक्शन है पल्सेस का वो इंक्रीज हुआ है और साथ में क्या इंक्रीज हुआ है, ऑयल सीड्स। तो इट शोज कि एक इंक्रीजिंग ट्रेंड है, तो आपको ये ट्रेंड याद रखना है। ओके, नाउ दूसरा, तो ये ऐसा क्यों हो पा रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट ने कई सारे स्टेप्स लिए हैं और स्टेप्स किस चीज़ में लिए हैं वो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन जो एक ब्रीफ है क्या स्टेप्स लिए, गवर्नमेंट ने बढ़ावा दिया है किसको, एफ पी ओ को, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन। मीन्स हमने एक कंपनी टाइप की बनाई है, संस्था बनाई है जहाँ पे जो प्रोड्यूसर जो फार्मर्स हैं उनको इकट्ठा ला के साथ में रखा गया। देन गवर्नमेंट ने क्रॉप डाइवर्सिफाई कराई है, जैसे एग्जांपल हम देख ही रहे हैं पल्सेस की, है ना, जो आपके ऑयल सीड्स है उनकी एमएसपी ज़्यादा दे के गवर्नमेंट ने क्या कराया है, क्रॉप को डाइवर्सिफाई करवाया है। तो डाइवर्सिफाई के लिए गवर्नमेंट ने एमएसपी का एक बड़ा रोल प्ले किया। तीसरा, गवर्नमेंट ने क्यों हो पा रहा है ऐसा, गवर्नमेंट ने प्रोडक्टिविटी को इम्प्रूव किया है with the help of mechanisation. अब ट्रैक्टर्स है ना, आपकी जो मशीन्स होती हैं वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही हैं, ज़्यादा यूज़ में आ रही हैं, तो क्या इंक्रीज़ हो गई है, प्रोडक्टिविटी। और एक और बड़ा हम जो आगे पढ़ेंगे, गवर्नमेंट ने agriculture इंफ्रा फंड क्रिएट किया है, तो इट्स इंपॉर्टेंट स्टेप गवर्नमेंट ने जो लिए हैं, ये सब आगे हम पढ़ने वाले हैं। ओके, तो क्या है और ये सब गवर्नमेंट ने स्टेप्स क्यों लिए हैं, गवर्नमेंट ने जो economic Survey कहता है कि ये सब हमने लिए हैं, जैसा कि किसने कहा था, जो डबलिंग ऑफ फार्मर्स इनकम पे जो कमेटी बनी थी, जिस कमेटी का नाम था अशोक दलवाई कमेटी, तो हमने जो सजेशंस दिए थे हमने उन्हीं के अकॉर्डिंग सारे काम किए हैं और इसीलिए हमको वो दिख रहा है कि हमारा Agriculture ग्रो कर रहा है। तो दलवाई कमेटी, अशोक दलवाई कमेटी या committee on doubling farmer income, इन्होंने सेवन सुझाव दिए थे, सात सुझाव। पहला था क्रॉप प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, दूसरा था लाइव स्टॉक प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, तो first crop second livestock. तीसरा था डाइवर्सिफिकेशन करना है towards higher value crops, means हमें हाई वैल्यू क्रॉप्स लगानी है। रिसोर्स का सही यूज़ करना है, मीन्स पानी फर्टिलाइज़र सबका अच्छा यूज़ करना है। देन क्रॉपिंग इंटेंसिटी को इंक्रीज़ करना है। देन आप जो प्राइसेस जो रिसीव कर रहे हैं फार्मर्स को उसमें इम्प्रूवमेंट करनी है। और जो गवर्नमेंट ने की है, आप जानते ही हैं कि गवर्नमेंट ने एमएसपी जारी करी है, जो आपकी रेट है प्लस पॉइंट फाइव, मीन्स डेढ़ गुना एमएसपी वो देती है आपको, तो वो है। और लास्ट में है कि उसने सजेशन दिया था कि आपको फार्म से कहाँ जाना है, नॉन फार्म की तरफ। तो गवर्नमेंट ने वहाँ पे फार्म से नॉन फार्म के लिए भी काम किया है, बाय मीन्स इन्हांसिंग या बाय इम्प्रूविंग या बाय मीन्स उन्होंने फैलाई है Food Processing इंडस्ट्रीज़। तो हम बोल सकते हैं उन्होंने अशोक दलवाई कमेटी के जो सात सजेशंस थे उन्हीं पे काम किया है।
नाउ देन सर्वे क्या कहता है? सर्वे बोलता है कि चैलेंजेस अभी भी बने हुए हैं। चैलेंजेस क्या है हम जो हमारी Agriculture फेस करने वाली है? सबसे पहला है कि क्लाइमेट चेंज, जो उससे एडवर्स इम्पैक्ट होने वाले हैं, चाहे वो एक्सट्रीम क्लाइमेट हो, एक्सट्रीम रेनफॉल हो, एक्सट्रीम ड्रोट हो, ये इशू है। लैंड होल्डिंग्स लगातार हमारी क्या हो रही हैं, फ्रेगमेंटेड होती जा रही हैं। एट प्रेजेंट वी India के अंदर जो लैंड होल्डिंग का डेटा है वो है 1.08 हेक्टेयर। ये हमारी अभी एवरेज लैंड होल्डिंग है 1.08 hectare as per the agriculture census 2015-16। तो ये 1.08 हेक्टेयर ही रह गया है, तो बहुत हमारी लैंड फ्रेगमेंटेड होती जा रही है। देन फार्म मैकेनाइजेशन इतना अभी भी नहीं है, जो हमारे स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स है वो इतना यूज़ नहीं करते। प्रोडक्टिविटी काफ़ी लो है। एम्प्लॉयमेंट डिसगाइज्ड मीन्स बहुत ज़्यादा लोग लगे हुए हैं आपके वहाँ पे। इनपुट कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। ये सारी अभी भी चैलेंजेस बने हुए हैं Agriculture में। तो ना स्टेप्स हमने जो लिए थे, पहला फेमस है किसान क्रेडिट स्कीम। तो किसान क्रेडिट कार्ड का स्कीम याद रखिएगा कब इंट्रोड्यूस किया गया, 1998 में। क्यों किया गया? ताकि फार्मर्स के पास पैसा आए, ताकि वो अपना Agriculture प्रोडक्ट सर्विसेज को टाइम पे ले पाए। तो प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए, अच्छी सर्विस, अच्छे प्रोडक्ट्स को यूज़ करने के लिए क्या दिया गया, केसीसी दी गई, है ना। और आज तक का डेटा है कि अराउंड 4 करोड़ में 3.89 करोड़ डेटा आपको ये याद रखना है, अराउंड 4 करोड़ 4 करोड़ केसीसी कार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं बैंक्स। और हाल ही में केसीसी फैसिलिटी जो है वो fisheries और animalhusbandry को भी अलाउ कर दी गई है 2018-19 से। ये इफेक्ट याद रखिएगा, ये प्री में पूछ सकता है केसीसी के ऊपर। तो आपको ध्यान रखना है कि क्रॉप को भी मिलती है, क्रॉप सेक्टर को भी, साथ में animalhusbandry और आपके fisheries सेक्टर को भी केसीसी कार्ड बांटे जाते हैं। और अराउंड 10 लाख कार्ड बांट चुके हैं। अगर डेटा हम जाएँ वहाँ पे तो 10 लाख कार्ड उन्होंने कहा है कि हम लोग बांट चुके हैं इन्हीं को, fisheries वालों को। देन एक और स्कीम चल रही है, that is modified interest subvention scheme. इसमें फार्मर्स को सब एक सब्सिडी के रूप में, मतलब एक कम रेट में आपको लोन दिया जाता है। अगर आपको 3 लाख तक का लोन लेना है तो आपको 7% इंटरेस्ट पर लोन मिल जाएगा, और टाइमली रिपे करते हो तो आप सिर्फ 4% पर लोन दे सकते हो, मतलब 4% इंटरेस्ट में काम कर सकते हो। ऐसा गवर्नमेंट का स्कीम है। तो इट इज़ सिंपली स्कीम है जहाँ पे आपको लोन मिल जाएगा 3 लाख तक का, बहुत कम ब्याज में, मार्केट से आपको कम ब्याज मिलती है, जिसमें 7% इंटरेस्ट रेट पे मिल जाएगा। और वो भी टाइमली रिपे करते हो तो और कम आपको इंटरेस्ट लगेगा, दैट इज़ 4% ही लगेगा आपका। तो ये है आपकी मॉडिफाइड इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम, बहुत स्मॉल है। और ये शो कर रहा है जो हमने देखा ना, क्रेडिट लगातार मिल रहा है क्रेडिट, क्योंकि ये फ़ायदा है गवर्नमेंट ने जो ये स्टेप्स लिए हैं like interest subvention schemes, Kisan credit card, इनका फ़ायदा क्या दिख रहा है, यू कैन सी कि यहाँ पे 8 पॉइंट लाख करोड़ आपको मिला था 15-15 में credit, now it reaches to 18.6, तो इट इज़ जस्ट डबल्ड। आपको दिख रहा है कि डबल हो गया है क्या क्रेडिट का पहुँचना। तो it is keep on increasing, लगातार आपको इंक्रीज होता दिख रहा है due to this Kisan credit card and modified interest subvention scheme. तो ये याद रखिएगा, डेटा लगातार इंक्रीज हो रहा है, मतलब ट्रेंड याद रखना है आपको।
देन मैकेनाइजेशन का जो हमने अभी जिक्र किया था उसके लिए कौन सा मिशन चल रहा है, S M A M, sub mission on agriculture mechanisation. तो इसमें स्टेट गवर्नमेंट को असिस्ट किया जाता है ट्रेनिंग में, Agriculture मशीनरी और फार्मर्स को Support किया जाता है कि आप फार्म मशीनरी को एक्वायर करें और कस्टम हायरिंग सेंटर को आप क्या करें, वो सेट करने के लिए उनको पैसा दिया जाता है। तो स्टेट गवर्नमेंट को भी इसमें ट्रेनिंग असिस्ट किया जा रहा है ताकि वो मशीनरी को डेमोन्स्ट्रेट करवाएं और फार्मर्स को भी इसमें आपको आप मीन्स अलाउ करते हैं, हेल्प करते हैं कि वो क्या करें, मशीनरी खरीदे। और मेनली बात है कस्टम हायरिंग सेंटर्स को बढ़ाने की बात की जाती है इसी के अंदर। तो ये Agriculture मैकेनाइजेशन, और इसका अभी रिसेंटली में एक एग्जांपल था, इसका फ़ायदा मिला है काफ़ी हद तक, जो मशीन्स का यूज़ हुआ है उससे जो एक जो कल्चर स्टबल फार्मिंग का वो काफ़ी हद तक कम हुआ है हरियाणा पंजाब वाले रीजन में। तो you can also quote in stubble farming, stubble जो, आ, जो इशू है वो कम हुआ है due to this submission. Okay, now next most important topic, तो सर्वे ने एक पूरा टॉपिक दिया है Organic Farming Natural Farming को लेके। उन्होंने डिफाइन किया है what is organic, what is Natural Farming. तो जो भी केमिकल फर्टिलाइजर पेस्टिसाइड फ्री आपकी जो फूड क्रॉप्स है या जो फार्मिंग है उसको हम क्या कहते हैं, Organic Farming Natural Farming. Mean जो प्रोवाइड करे chemical free, fertilizer free, pesticide free food grains और सोइल हेल्थ को इम्प्रूव करे और इन्वायरमेंट पोल्यूशन को कम करे, उसी को हम क्या बोलते हैं। ये फ़ायदे बताएं Organic Farming के। तो आपको ये सारे फ़ायदे एज इट इज़ याद रखने हैं, जो पता भी होंगे आपको, कोई बड़ी बात नहीं है। देन सबसे बड़ा डेटा उन्होंने बोला है, डेटा उन्होंने दिया है आपको, और डेटा है उनका India में 44.3 Organic फार्मर से दुनिया में हाईएस्ट। डेटा ये याद रख के चले जाना एग्जाम में, मैं पक्का बोल रहा हूँ क्वेश्चन मेंस में फंसेगा Agriculture का, डाल के आ सकते हो। अगर क्वेश्चन आया है Organic स्टेट से, राइट दिस क्विक। 45 लाख Organic फार्मर्स है India में, जो दुनिया में हाईएस्ट है। और अगर it mean we are talking about Sikkim, और सिक्किम India का क्या दुनिया का पहला स्टेट है जो क्या हुआ है Organic. तो it's a good achievement for India. तो हम लगातार Organic Farming Natural Farming की बात करें क्योंकि ये इन्वायरमेंट फ्रेंडली है और काफ़ी बेटर भी होती है। तो गवर्नमेंट ने इसके लेके क्या काम किया है, गवर्नमेंट कैसे प्रमोट कर रही है इसको, स्टेप्स टेकन, ये स्टेप्स आपको याद रखने हैं, ये क्वेश्चन सीधे बनता है। सबसे पहला है परंपरागत कृषि विकास योजना, और मुझे याद है ये मेंस में आ चुका है, ये मेंस में आ चुका है परंपरागत कृषि विकास योजना। तो इसमें क्या करती है गवर्नमेंट, इसको क्लस्टर मोड में इम्प्लीमेंट किया जाता है। क्लस्टर मोड मतलब ये सिंपल एक खेत में नहीं होता, कम से कम 20 हेक्टेयर का साइज चाहिए। तो वहाँ पे क्लस्टर चुने जाते हैं कि ओके लाइक दिस रीजन का पूरा मीन्स क्लस्टर है। फॉर एग्जांपल अगर आप लाइक इंदौर साइड में हैं तो लाइक इंदौर में एक पूरा वो जोन ले लेंगे जहाँ पे कम से कम 20 हेक्टेयर का साइज़ हो, जिसमें कई सारे फार्मर्स इंक्लूड हो जाएंगे। तो एक क्लस्टर मोड में काम करते हैं, इनको बड़ा साइज़ चाहिए होता है। और 50,000 पर हेक्टेयर का 3 साल तक सर फाइनेंशियल असिस्टेंस दिया जाता है फार्मर्स को, ताकि वो Organic Farming को बढ़ावा दे। दिस इज़ परंपरागत कृषि विकास योजना। ये डेटा, ये जो इसका फीचर्स हैं, ये आपको याद रखिएगा, ये प्री में भी आ सकता है क्वेश्चन।
देन दूसरा चल रहा है famous mission organic value chain development for north eastern region. तो government precisely north eastern region को फोकस कर रही है Organic चेन के लिए। तो ये भी 2015 से ही चल रहा है, इसमें भी क्लस्टर और एफपीओ के मिलके साथ ही काम कर रहे हैं। तो it is an another programme that is run by Indian government to promote organic farming. और एक और इंटरेस्टिंग है, नमामि गंगे प्रोग्राम जो चल रहा है उसके अंदर भी Organic farming को बढ़ावा दे रहे हैं। जो गंगा के जो साइड वाले एरिया है, पता ही होगा आपको, जो नियर बाय एरिया है गंगा के, तो वहाँ से लगातार आते हैं पॉल्यूटेंट्स जो आप जानते होंगे, जिसको हम बोलते हैं नाइट्रोजन फॉस्फोरस, तो एल्गी ब्लूम हो जाता है। तो उस यूट्रोफिकेशन को रोकने के लिए, एल्गी ब्लूम को रोकने के लिए जो गंगा के जो नियर बाय वाले एरियाज हैं उन एरियाज़ को वहाँ पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, Organic या Natural Farming को बढ़ावा दे रही गंगा के साइड में, जिस वाले एरियाज़ में। तो 1.2 लाख हेक्टेयर नमामि गंगे के अंदर भी आता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर हम बात करें Natural Farming को लेके, प्राकृतिक खेती, प्राकृतिक खेती अलग होती है आपकी Organic farming से। तो प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए सबसे बेहतरीन स्कीम है वो है भारतीय प्रका-, प्राकृतिक कृषि पद्धति स्कीम। ये प्रधान, ये जो परंपरागत जो आपका ये के पी के वी वाई है, परंपरागत कृषि विकास योजना, उसी के अंदर सब स्कीम है। 2019-20 में लॉन्च की गई थी। इसमें क्या होता है, फार्मर्स को असिस्ट किया जाता है कि वो अपनी जो इंडिजीनियस प्रैक्टिसेस चली आ रही हैं उनको ही अडोप्ट करें, जितने भी farming friendly ecological friendly techniques है उनको इंक्लूड करे। This also include zero budget natural farming of Subhash Palekar, जो महाराष्ट्र के फेमस, अ, फार्मर हैं जिन्होंने इस पर काम किया है। तो सुभाष पालेकर जो है उनका भी इसमें जिक्र है कि जीरो budget Natural Farming आपको मिलेगा। ओके, इसमें क्या करते हैं, इसमें कैपेसिटी बिल्डिंग पे काम होता है, ट्रेनिंग दी जाती है, उनको सिखाया जाता है और ऑन फील्ड डेमोन्स्ट्रेशन किया जाता है। एट प्रेजेंट में ये 8 स्टेट्स में चल रहा है, ये स्टेट सब में नहीं चल रहा, पूरे India में नहीं है। It is now implementing in 8 states. और मुझे याद है इसमें 12,500 पर हेक्टेयर इसमें डेटा दिया जाता है, तो 12.5 आपको 12.5 के जो अमाउंट है वो पर हेक्टेयर दिया जाता है टू प्रमोट प्राकृतिक खेती। तो ये सब आपको याद रखना है। This is the scheme related to ये। देन एक economic Survey ने बेहतरीन रिपोर्ट दी है पीएम किसान को लेके। आप जानते ही हैं पीएम किसान क्या है। पीएम किसान के अंदर 6000 रुपये किसानों को दिए जाते हैं irrespective of land holding size, मतलब उसमें कोई फिक्स नहीं है कि किसको दिया है, सभी किसानों को 6000 रुपये दिए जाते हैं 3 इंस्टॉलमेंट के अंदर, 2000 रुपये कर करके 3 बार में दिए जाते हैं। तो <coughs> आई सी ए आर और इफ्परी जो संस्था है उन्होंने रिपोर्ट दिया है कि इसका फ़ायदा हुआ है कि फार्मर जो हैं वो Agriculture इनपुट्स खरीद रहे हैं, तो ये पैसा सर जो Agriculture इनपुट्स में लगाया जा रहा है, तो इट्स ए गुड एग्जाम्पल, ये एक अच्छा रिपोर्ट है। और दूसरा ये बोलते हैं कि जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स है वो इन फंड का यूज़ कर रहे हैं डेली कंजम्पशन में, एजुकेशन में, हेल्थ में और दूसरे खर्चों में भी। तो इट मीन्स ये छः हज़ार रुपये कहीं ना कहीं लगातार खर्च कर रहा है किसान, तो इट्स ए गुड साइन, ऐसा उन्होंने कहा है। देन जो हम जिक्र किए थे आगे, फेमस एग्री इंफ्रा फंड बनाया गया है, तो ये भी फाइनेंसिंग फैसिलिटी है जो बारह साल तक चल रही है, बीस इक्कीस से लेके बत्तीस तैंतीस तक, मीन थ्री टू थ्री तक चलेगी ये। इसमें क्या काम रखना है ये याद रखिएगा, it is related to post harvest infra. ये पोस्ट हार्वेस्ट इंफ्रा की बात करता है और किसी चीज़ की बात नहीं करता। तो पोस्ट हार्वेस्ट इंफ्रा के लिए और कम्युनिटी फार्म एसेट्स को बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट इसमें फंड देती है। और फंड किसको मिलता है इसमें? फंड मिलता है एफ पी ओस को, ए पी एम सीज़ को, इन सबको फंड दिया जाता है इसके अंदर, जिसमें आपको तीन परसेंट का इंटरेस्ट में आपको छूट दी जाती है। For example for starting cold storage, godowns, grading, sorting unit, इन सब के लिए आपको मिलता है, खेती बाड़ी के लिए नहीं मिलता। तो ये अंतर याद रखिएगा, आपको ये क्रॉप्स के लिए नहीं मिल रहा है, it is for creating assets, post harvest infra like this, इसके लिए पैसा दिया जाता है एग्री इंफ्रा फंड में। देन एक और जिक्र किया है फसल बीमा योजना का। मुझे याद है अभी इंटरव्यू में इसी से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए फसल बीमा योजना से। तो ये लार्जेस्ट क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम है दुनिया की in terms of enrolment of farmers. तो बड़ी मात्रा में फार्मर्स यहाँ पे इनरोल हो रहे हैं और ये आप जानते ही हैं इसमें जो फाइनेंशियल बर्डन है प्रीमियम का वो बहुत कम है किसान को। किसान को सिर्फ डेढ़ परसेंट और दो परसेंट देना पड़ता है प्रीमियम का रबी और खरीफ की फसल के लिए। मीन्स रबी के लिए डेढ़ परसेंट, वन पॉइंट फाइव, खरीफ के लिए टू, और अगर हॉर्टिकल्चर है, हॉर्टिकल्चर के लिए फाइव परसेंट देना पड़ता है। तो तीन ही रेट है, वन पॉइंट फाइव, टू और फाइव परसेंट। रिमेनिंग जो अमाउंट है वो सेंटर गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट देती है। तो ये क्वेश्चन इंटरव्यू में था कि प्रीमियम अमाउंट कौन देता है, तो फार्मर कम हिस्सा दे रहा है, रिमेनिंग जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट आपको देती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। देन सक्सेस क्या है, जो बोलते हैं ना फेल हो गया है काफ़ी, इसमें इश्यूज हैं, लेकिन सक्सेस क्या है इसकी, अभी रिपोर्ट बोलती है कि दो हज़ार सोलह के बाद से जब से चालू हुई है स्कीम, जो लोन नहीं लेते हैं, जो मार्जिनलाइज स्मॉल फार्मर्स है, वो उनका यहाँ पे शेयर बढ़ा है। उन्होंने स्कीम में क्या किया है, उन्होंने स्कीम का पार्ट बने, वो लगातार इंक्रीज हो रहे हैं। टू एटी टू परसेंट इंक्रीज हुआ है उनका इनरोलमेंट। इट शोज़ कि वो भी लोग भी काफ़ी हद तक इनरोल हो रहे हैं।
नाउ एक और जो बड़ा प्रोग्राम चल रहा है वो चल रहा है mission for integrated development of horticulture. तो जो हम बोलते हैं क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की जो हम बात कर रहे हैं, इट इज़ क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, तो उसके लिए पूरा प्रोग्राम चल रहा है हॉर्टिकल्चर को लेके अंडर नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें हॉर्टिकल्चर प्रमोट करते हैं, इसमें फ्रूट्स आ जाते हैं, वेजिटेबल्स आ जाते हैं और सारी क्रॉप्स आ जाती हैं जो कब से चल रही है आपकी फोर्टीन फिफ्टीन से चल रही है। तो इसमें इंटरवेंशंस में क्या होता है, इसमें आपको अच्छी क्वालिटी के सीड्स दिए जाते हैं, है ना, प्लांटेशन क्रॉप्स के इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, देन वही पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के लिए भी आपको पैसा यहाँ पे दिया जाता है। गवर्नमेंट ने अराउंड 55 हॉर्टिकल्चर क्लस्टर इसमें ध्यान रख रखा है। नेक्स्ट बड़ा टॉपिक है आपका Millets. Millets पे क्वेश्चन आप मान के चलिए तय है, क्योंकि 2023 बनाया जा रहा है इंटरनेशनल ईयर ऑफ Millets. इस पे पूरी योजना भी आ चुकी है, एक कंप्लीट जो 8 जुलाई जो जनवरी की योजना है वो पूरी Millets पे आई है। तो Millets एक बड़ा टॉपिक रहेगा इस साल में। तो Millets को हम बोलते हैं smart food. Why they call smart food? Because इसमें एक तो हाईली क्या है, न्यूट्रिशनल वैल्यू है, दिस इज क्लाइमेट रेजिलिएंट, और कई सारे यू एन एस डी से डायरेक्टली जुड़ा है। लाइक ह्यूमन हम बात करते हैं यू एन एस डी जी तो पॉवर्टी इरेडिकेशन है ना, न्यूट्रिशन को लेके, तो कई सारे जुड़े एस डी जी जो हैं वो कहीं ना कहीं सी एस जुड़े हैं Millets से। तो ये बात उन्होंने कही है। और इसकी इंपॉर्टेंस और बढ़ जाती है क्योंकि ये लाइवलीहुड इंक्रीज़ कर रहा है, फार्मर्स की इनकम इंक्रीज़ कर रहा है और फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी को भी बढ़ावा दे रहा है। तो इसीलिए हम Millets की बात करते हैं। ना सिर्फ इनकम बढ़ा रहा है, न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी दे रहा है और क्लाइमेट रेजिलिएंट भी है, मतलब इको, इको फ्रेंडली भी है ये। तो Millets की बड़ी बात हो रही है मार्केट में। और India की बात करें Millets की, तो India एशिया का 80% मिलेट रखता है एज पर economic Survey, और दुनिया का 20%। तो 20% दुनिया का प्रोडक्शन और 80% एशिया का सिर्फ कहाँ हो रहा है, India में हो रहा है। तो ये एक बड़ा एस्पेक्ट है हमारे लिए। दुनिया की जो यील्ड है वो उससे हम बेहतर यील्ड पे काम कर रहे हैं, मीन्स हमारी यील्ड दुनिया से बेहतर है। टेन के जी हम एक्स्ट्रा चलते हैं, one two three nine K G हमारी हेक्टेयर है। India में हम बात करें Millets तो हमारे यहाँ पे मेनली कैसी क्रॉप है, खरीफ क्रॉप है। याद रखिएगा मेनली खरीफ क्रॉप है हमारे यहाँ पे, और मोस्टली रेन फेड कंडीशंस में होती है, पानी भी कम लगता है और बाकी इनपुट्स भी कम लगते हैं, मीन्स फर्टिलाइजर्स वगैरह का रोल बहुत कम है। तो जो हम एक्स्ट्रा जो लगता है कंटेंट वो भी काफ़ी हद तक कम है। तो ये हमारे लिए Millets की एक अच्छी बात है। और ये एक डायग्राम आजकल खूब दिख रहा होगा आपको, तो ये शो कर रहा है कि Millets आपको India के सारे कोने में आपको दिखाई दे रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट से लेके आपके हिमालय तक।
तो हमारे यहाँ पे कौन कौन से Millets मिलते हैं? We found foxtail millet, finger millet, barnyard millet, brown top millet, little millet, kodo, pearl, proso, sorghum. तो एटलीस्ट हमारे यहाँ पे 9 फॉर्म ऑफ Millets आपको देखने को मिल रहे हैं और साउथ में आपको सारे मिल जाते हैं मोस्टली। तो एटलीस्ट हमारे पास 9 टाइप के Millets हैं। मे बी ये क्वेश्चन Millets के मिल जाएँ आपको। तो ये एक मैप है जिसे मिलेट मैप ऑफ India कहा जा रहा है आजकल। देन 18 के बाद से ही Millets को वो बोलते हैं न्यूट्री सीरियल्स। समझ में आ गया क्यों बोल रहे होंगे? क्योंकि ये क्या है, न्यूट्रिशन रिच होते हैं, न्यूट्रिशन सीरियल्स हैं। It is gluten free. Millets में क्या नहीं होता, ग्लूटेन फ्री होता है। तो it is good for diabetic और आपको डायबिटीज़ होने भी नहीं देते। और हम government national food security mission के अंदर आपको Millets देती है, तो Millets दिए जाते हैं अंडर आपके नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन के अंदर। और इसी को लेके एक सब मिशन भी चालू किया जा रहा है 14 स्टेट्स में न्यूट्री सीरियल्स को बढ़ावा देने के लिए। तो मीन्स गवर्नमेंट कई सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं किसको लेके, Millets को लेके। तो अगर क्वेश्चन आता है कि गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए Millets के, तो these are the steps taken by government to promote Millets. ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद क्या स्थिति लाइव स्टॉक एंड fisheries की, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है। लाइव स्टॉक सेक्टर का कंट्रीब्यूशन लगातार इंक्रीज हो रहा है। जो 24% था, 24% 2014-15 में, वो आज 30% पहुंच गया 2021 में। मीन्स लाइव स्टॉक का शेयर बढ़ रहा है। सिमिलर जो आपका शेयर है fisheries का, वो भी इंक्रीज हो रहा है। नाउ इट रीच 6.7%। तो लाइव स्टॉक fisheries का शेयर तो बढ़ ही रहा है, दोनों ग्रो भी कर रहे हैं 7% की रेट से। इनका एनुअल ग्रोथ रेट है 7%, मतलब ये हर साल 7% की रेट से ग्रो कर रहे हैं, that is an higher growth. और इनका शेयर लगातार बढ़ रहा है, जो आपको इस डायग्राम से समझ में भी आ रहा होगा। ये डायग्राम क्या दिखा रहा है आपको, लगातार क्रॉप सेक्टर का शेयर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो अगर प्री में ऐसा ट्रेंड लिखे कि share of crop sector in GVA, agriculture gross value addition, वो लगातार डिक्लाइन हो रहा है, जो आपको दिख रहा है। और राइस किसका हो रहा है आपको लगातार, fisheries और आपका जो लाइव स्टॉक सेक्टर है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। ये जो बड़ा वाला है लाइव स्टॉक है आपका, और जो आपका ये जो छोटा वाला हिस्सा है वो fisheries का, लेकिन ये लगातार इंक्रीज हो रहा है। तो लाइव स्टॉक एंड fisheries का हो रहा है इंक्रीज और 7% की ग्रोथ रेट है, जबकि क्रॉप का लगातार डिक्लाइन हो रहा है। तो ये दिखा रहा है कि जो बात करते हैं कि हम जो एक्स्ट्रा इनकम के सोर्स है वो बढ़ते जा रहे हैं। तो क्यों बढ़ रहा है ये, गवर्नमेंट ने स्टेप्स लिए। सबसे पहला agri means animal husbandry infra development fund government ने जारी किया है। 15,000 करोड़ रुपए गवर्नमेंट खर्च कर रही, 2020 में लॉन्च हुआ है। इसमें भी आपको 3% की लोन पे छूट मिलेगी और आपको ग-, 25% की बोरिंग पे गवर्नमेंट की गारंटी मिलती है। तो ये गवर्नमेंट ने स्कीम की ताकि क्या बन जाए, जो एग्रीकल्चर जो हस्बेंड्री सेक्टर है, animal husbandry, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ावा दिया जाए। तो उसके लिए पूरा गवर्नमेंट प्रोग्राम चला रही है ये 3% छूट के वाला।
दूसरा फेमस प्रोग्राम चल रहा है national livelihood livestock mission, N L M, national livestock mission, जिसको रिस्ट्रक्चर किया गया है बीस इक्कीस के बाद से, मीन्स अभी वो कंटिन्यूसली चल रहा है इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस। इसमें क्या काम किया जा रहा है, इसमें गवर्नमेंट जो है काफ़ी हद तक जो यूथ है उनको इंक्लूड करना चाह रही है कि एंटरप्रेन्योरशिप निकल के आए, बेहतर ब्रीड इम्प्रूवमेंट हो, अच्छा फीड फोडर मिले, अच्छा फीडर अच्छा फोडर, तो मीन्स जो प्रोडक्ट प्रोडक्टिविटी है एनिमल सेक्टर की, Animalhusbandry सेक्टर की, लाइव स्टॉक की, वो इम्प्रूव हो, उसके लिए गवर्नमेंट काम कर रही है under national live stock mission. तो ये भी आपको कोट करना है अपने आंसर्स में। Then national animal disease control programme government चला रही है, जिसमें फुट एंड माउथ डिसीज़ जो आपको गायों को और जो बड़े एनिमल्स को होती हैं, और दूसरा है ब्रुसेलोसिस जो छोटे जो बोवाइंस को होती हैं वो छोटे वालों को होती हैं ब्रुसेलिस। देन मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ये एक बड़ी स्कीम चल रही है जो फाइनेंशियल इक्कीस में चालू हुई थी, पच्चीस तक चलेगी। इसमें सारे स्टेट्स, ये फैक्ट आपको याद रखना है, ऑल स्टेट्स। मान लो प्री में क्वेश्चन आता है, प्री में क्या डालेगा वो, इन कोस्टल स्टेट्स ओनली, या तो ऐसा माइंड में रखना है सिर्फ कोस्टल स्टेट्स के लिए नहीं है, India में सारे स्टेट्स इस स्कीम के लिए अप्लीकेबल हैं, चाहे वो कोस्टल हो या वो इनलैंड हो, तो सारे स्टेट्स पे ये अप्लीकेबल है। क्यों है? ये प्रमोट करता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट fisheries का, और जो फिशर, जो आपके फिशरमैन हैं, जो फार्मर्स हैं, उनका सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, उनका अच्छी इनकम जनरेट हो, उसके लिए काम किया जा रहा है। दैट इज़ वही कि फार्मर्स की इनकम इंक्रीज हो, तो उसके लिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना चालू की गई है। इसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च किया जा रहा है। देन एक टॉपिक दिया है उन्होंने कोऑपरेटिव्स को लेके, कोऑपरेटिव्स को लेके, जिसका टाइटल है सहकार से समृद्धि, मीन्स फ्रॉम मीन्स कोऑपरेटिव से हम बात करते हैं प्रॉस्पेरिटी की तरफ, मीन्स जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं वो प्रॉस्पेरिटी लेके आती हैं। तो क्या है, जो सोसाइटी है आपके कोऑपरेटिव, वो रूरल जनता जो आपके गाँव, जो गाँव में रहती है रूरल पॉपुलेशंस, उनको लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ देती है, फाइनेंशियल सेफ्टी देती है और एक कम्युनिटी बेस्ड अप्रोच के साथ। तो मीन्स उनको एक अच्छा ऑप्शन मिल रहा है जीने का और सिक्योरिटी देती है। आपने देखा भी होगा कई सारी बनी हुई है, लाइक शुगर को लेके बना हुआ है, मिल्क को लेके बना हुआ है, ऐसे कई सारे कोऑपरेटिव्स बने हुए हैं। फॉर एग्जांपल मिल्क कोऑपरेटिव का एग्जांपल है सांची कोऑपरेटिव, सांची जो है। देन आपका अमूल का एग्जांपल आप जानते हैं, तो बहुत सारे हैं। और India में अभी साढ़े आठ lakh, eight point eight lakh repent means cooperative registered है हमारे यहाँ पे। तो डेटा आपको ये याद रखना है, साढ़े आठ लाख रजिस्टर्ड कोऑपरेटिव्स हैं। देन मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका Food Processing सेक्टर, ये क्वेश्चन मेंस में आता ही है, हर दो साल में रिपीट होता है, इस साल तो पक्का रिपीट हुआ था।
पिछले पाँच साल में जो Food Processing इंडस्ट्रीज हैं आपकी, वो अराउंड साढ़े आठ परसेंट से ग्रो कर रही हैं। तो डेटा बड़ा है तो हम बोलते हैं ना क्यों ये सनराइज सेक्टर है, क्या इसका स्कोप है, क्या सिग्निफिकेंस है। तो क्यों है सनराइज, क्यों स्कोप है ये, क्योंकि ये लगातार हम बात कर रहे हैं साढ़े आठ की रेट से उतर रहा है, तो इट इज़ सनराइज सेक्टर, लगातार इंक्रीज हो रहा है। और जो इसका एक्सपोर्ट्स है, जो हमारा Agriculture फूड एक्सपोर्ट्स है, वो जो है टेन पॉइंट नाइन परसेंट जो है वो ये इंक्लूड कर रहा है। मतलब टोटल जो हम एक्सपोर्ट करते हैं उसमें जो ग्यारह परसेंट का शेयर है वो एग्री फूड एक्सपोर्ट है, उसमें आपका प्रोसेस फूड भी आता है। तो मीन्स ये एक बड़ा रोल प्ले कर रहा है किसमें, फूड एक्सपोर्ट के अंदर भी। ग्यारह परसेंट का जो शेयर है उसमें आपका एग्री फूड एक्सपोर्ट्स आते हैं। ना सिग्निफिकेंस क्या है इसका, जो क्वेश्चन बनता है कई बार कि क्या है सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस क्या है, क्या रिड्यूस करेगा ये, डिस्गाइज रूरल अनएम्प्लॉयमेंट। जो आप देख रहे भी होंगे कि लगातार क्या होता है कि वहाँ पे काफ़ी सारे लोग लगे हुए हैं किसमें, खेती बाड़ी में, तो उसको कम करता है, वहाँ से निकालेगा। जो एक्स्ट्रा जनसंख्या लगी हुई है खेती में वो कहाँ चली जाएगी, इंडस्ट्रीज़ में। ग्राम जो गाँव की पॉवर्टी है वो कम करेगा क्योंकि लाइवलीहुड मिलेगा, इनकम राइज होगी तो गरीबी कम होगी। फूड इन्फ्लेशन कम होगा, तो फूड इन्फ्लेशन भी कम होगा क्योंकि आप यहाँ पे प्रोसेस फूड की बात कर रहे हैं, तो जो लगातार मार्केट में जो डिमांड है वो लगातार क्रिएट होगी, तो मीन्स फूड इन्फ्लेशन का इश्यूज भी ख़त्म होगा, जो हम लगातार देखते हैं वीट राइस के साथ या बाकी के साथ, तो फूड इन्फ्लेशन का इशू है। और दूसरा ये रूरल टू अर्बन माइग्रेशन को भी कम करेगा, जो लोग गांव से शहर जा रहे हैं नौकरी करने के लिए, उसको भी रिड्यूस करेगा। देन ये फूड सिक्योरिटी इन्हांस करेगा, क्योंकि लॉजिकल है जब हम उनको प्रोसेस फूड की लेके काम करते हैं, डेवलपमेंट होगा, ग्रोथ होगी और बेटर प्रोडक्शन होगा, तो लॉजिकल है फूड सिक्योरिटी बढ़ेगी। और न्यूट्रिशन, क्योंकि हम जानते हैं लाइक आपने वर्ड सुना होगा फूड फोर्टिफिकेशन लगातार चलता है आजकल, तो प्रोसेस फूड में हम क्या चाहते हैं, फूड फोर्टिफाई आपने वर्ड सुना होगा, तो उसकी हम यहाँ पे बात करते हैं। फूड फोर्टिफिकेशन लाइक जिसमें हम एक्स्ट्रा मिनरल्स डालने की बात करते हैं, जो आजकल डिमांड चलती है, है ना, पैकेज खिचड़ी वगैरह एक्सेट्रा लाइक, है ना, तो ये सब चीज़ आपको दिखती है। और फूड का क्या कम होगा, वेस्टेज भी कम होगा। अगर इंडस्ट्रीज़ खुलती हैं, प्रोसेस होते हैं, तो जो, जो ख-, जो ड्यूरिंग ट्रांजिशन जो आपको मिलता है, जो ख-, लॉस हो जाता है, जो वेस्टेज हो जाता है, और India में जो वेस्टेज का एक रेशियो है वो तीस परसेंट का है। तीस परसेंट हम करीबन खाना वेस्ट कर देते हैं इस ट्रांसपोर्टेशन के दौरान, तो इट शोज़ कि हम इसको बचा सकते हैं। तो फूड सिक्योरिटी इन्हांस होगी, फूड इन्फ्लेशन कम होगा, ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलेगी। लेकिन चैलेंजेस क्या है, चैलेंजेस भी हैं कि हमारे पास क्या नहीं है, कोल्ड चेन इंफ्रा नहीं है।
प्रॉपर कोल्ड स्टोरेज कैपेसिटी हमारे पास नहीं है। और जो है भी सही वो कैसी है, वो अनइक्वल बटी हुई है, एकदम अनजोग्राफिक, कोई कहाँ पे है कोई कहाँ पे है, मेजोरिटी वाली साउथ में है, कुछ नॉर्थ में कम है, तो ये अनइक्वल हैं। तो इससे क्या आती हैं, डिस्पेरिटीज़ आ जाती हैं, तो ट्रांसपोर्टेशन इक्वल नहीं हो पाता। देन एक और इशू है वो है लॉजिस्टिकल बैरियर्स। हमारे यहाँ पे मोस्टली जो ट्रांजिशन होता है इनका, जो फूड्स हैं, जो पेरिशेबल कमोडिटीज़ हैं, वो जाती है नेशनल हाईवे से। अब India में सिर्फ दो percent national highway, only two percent national highway हमारे यहाँ पे है। दो परसेंट नेशनल हाईवे पे चालीस परसेंट कार्गो चल रहा है। तो जिस जो दो परसेंट सिर्फ नेशनल हाईवे उसमें चालीस परसेंट कार्गो मूव हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा कॉन्स्ट्रेंट है। तो लॉजिस्टिक बैरियर से क्या होता है, लगातार जो पेरिशेबल कमोडिटीज़ हैं वो ख़राब हो जाती हैं। और तीसरा है कि अभी टेक्नोलॉजी का यूज़ गाँव में इतना नहीं होता है, इंडस्ट्रीज़ वाले इतने नहीं करते हैं, तो ये चैलेंजेस हमको दूर करने पड़ेंगे। तो इसी को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने कई सारे स्टेप्स लिए हैं। क्या स्टेप्स हैं गवर्नमेंट के, आप जानती पीएम प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना एक मेजर स्कीम चलाई जा रही है जिसमें गवर्नमेंट पैसा देती है आपको Food Processing यूनिट्स को सेट करने के लिए। मेगा फूड पार्क्स वगैरह सब बनाए जा रहे हैं इसी के अंदर, तो खर्चा खूब हो रहा है। देन दूसरी मेजर एक बड़ी स्कीम आजकल चल रही है वो है P M F M E, formalisation of micro food processing enterprises. इसमें क्या हो रहे हैं, जो माइक्रो यूनिट्स हैं, जो माइक्रो एंटरप्राइजेस हैं, जो हम काम कर रहे हैं किसमें, आपके Food Processing सेक्टर में, जो माइक्रो यूनिट्स जो काम कर रही हैं, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में है, उनको फॉर्मलाइज किया जाएगा, उनका कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ाई जाएगी ताकि मार्केट में वो स्टैंड कर सकें। तो उनको यहाँ पे जो है फॉर्मलाइज किया जा रहा है, उनको फाइनेंशियल, उनको टेक्निकल, उनको बिजनेस Support दिया जा रहा है कि आप बताइए क्या Support चाहिए बिजनेस की फॉर्म में, टेक्निकल की फॉर्म में, और तो ताकि वो अपग्रेड हो जाए, या हम नई भी सेट कर रहे हैं। अराउंड दो लाख, टू लाख माइक्रो यूनिट्स को हमने टारगेट किया है। दो लाख में मतलब कुछ नई भी होंगी और कुछ हम पुरानी को ही अपग्रेड करने की कोशिश किया जा रहे हैं। तो ये बड़ा मिशन है हमारे Food Processing सेक्टर्स को लेके। और इसी स्कीम के अंदर क्या लेके आए हम, one district one product approach. इसी स्कीम के अंदर का ये पार्ट है O D O P, one district one product approach को हम लेके बात कर रहे हैं। और एक आपने सुना ही होगा प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव्स गवर्नमेंट ने स्कीम भी लाई है दो हज़ार बाईस में, जिसमें गवर्नमेंट ने सेक्टर्स लिए हैं like marine products, process fruit and vegetables, ready to eat cook products, है ना, लाइक चीज़ है एक, उसमें मैं नाम भूल गया, मार्गेला चीज़ कुछ बोलते हैं, तो वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो marine products, process fruit, vegetables, इसके लिए क्या दी जाएगी, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। आप प्रोडक्शन करिए, आपको हम इंसेंटिव्स देंगे। तो गवर्नमेंट के उसमें ये, ये भी एक आपका सेक्टर से। नाउ लास्ट टॉपिक हम बात करें फूड सिक्योरिटी को लेके।
फूड सिक्योरिटी को लेके सबसे बड़ा प्रोग्राम है आपका national food security act. National food security act के अंदर 75% of rural population, 50% of urban population cover हो जाती है। उन्हें क्या मिलता है? उन्हें सब्सिडाइज फूड ग्रेन्स दिया जाता है, मतलब कम दाम में फूड ग्रेन्स दिया जाता है। और क्या दाम है? Rupees one, rupees two, rupees three पर के जी। मीन्स एक रुपये के जी मिलेगा कोर्स ग्रेन, दो में मिलेगा वीट, तीन में मिलेगा राइस। और कितना देते हैं? एक फैमिली को 35 किलो मिलता है अंत्योदय अन्न योजना के अंदर। जो फैमिली रजिस्टर्ड है अंत्योदय अन्न योजना, उनको 35 किलो मिलेगा फैमिली को। और जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं, जो आपके प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं, उनको 5 के जी पर पर्सन मिलता है पर मंथ। तो दोनों में अंतर याद रखिएगा, जो अंत्योदय में रजिस्टर्ड हाउस होल्ड है उनको पैंतीस की थर्टी फाइव के जी पूरे फैमिली को मिलता है, और जो प्रायोरिटी में लिस्टेड है उनको पर पर्सन 5 के जी दिया जाता है। और अभी गवर्नमेंट ने क्या करा है, आपने पढ़ा होगा, तो गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की है फिर से, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना फिर से लॉन्च की है। इस साल क्या होगा, सिर्फ एक साल के लिए गवर्नमेंट जितनी जो एक, जो 81 करोड़ बेनिफिशरीज हैं एन एफ एस ए के अंदर, उन सबको फ्री दिया जाएगा। मीन्स ये जो अमाउंट है 1 2 3 पर के जी, ये लिया ही नहीं जाएगा एक साल के लिए। एक साल के लिए आपको 35 किलो, अगर आप अंत्योदय अन्न योजना में हैं तो फुली आपको फ्री मिलेगा 35 किलो, और अगर आप इसमें हैं तो 5 के जी पर पर्सन आपको फ्री दिया जाएगा। तो एक साल के लिए पूरा के पूरा आपको सामान फ्री दिया जा रहा है इसके अंदर। और फूड सिक्योरिटी को इन्हांस करने के लिए हम लेके आए one nation one ration card 2019 में लॉन्च हुआ है। इसमें आपको स्टेट के अंदर या स्टेट के बाहर आप कहीं भी हो तो आप अपने राशन कार्ड के थ्रू क्या कर सकते हैं, सारा सामान ले सकते हैं। अगर आप माइग्रेंट बेनिफिशरीज हैं तो आप जाइए राशन की दुकान पे जाइए, अपना आधार कार्ड शो कीजिए, बायोमेट्रिक करिए और अपना सामान आप कहीं से भी ले सकते हैं पूरे इंडिया में। तो सारे स्टेट हो या स्टेट के अंदर कोई सा भी जिला हो, आप कहीं से भी अपना जो आपको हिस्सा मिलता है, जो आप बेनिफिशरीज हैं, जो आपको खाना मिलता है वो हर जगह से मिलेगा, आपको राशन हर जगह से मिलेगा। तो ये है one nation one ration card. और ये हैं कुछ Previous Year Questions, ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है जो आप इस वीडियो के थ्रू बना सकते हैं। क्या है इसमें क्वेश्चन अगर हम देखें तो बहुत सिंपल सा है। पहला इलाबोरेट, इसी साल का क्वेश्चन है 22 का, elaborate the scope and significance of food processing industries. Now you can write scope, you can write significance. दूसरा, क्या चैलेंजेस हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं Food Processing सेक्टर के अंदर, तो हमने पढ़ लिया चैलेंजेस क्या है, अपॉर्चुनिटीज़ क्या है और किस प्रकार से फार्मर्स की इनकम आप बढ़ा सकते हो। Now you can write this answer. Then salient features of N F S A act, now you can write N F S A act का सेलिएंट फीचर्स क्या है, तो वो आपको लिखना है, क्या रेट है, कितने परसेंट लोग इंक्लूड हैं। देन अंत्योदय अन्न योजना में वो हाउस होल्ड प्रायोरिटी वाला चार पांच क्राइटेरिया लिखेंगे तो आपसे आंसर भी बन जाएगा। और नेक्स्ट पार्ट भी आप अगर जानते हो तो आप you can write it.
देन नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन किस प्रकार से फार्म्स को बढ़ावा दे रहा है। तो ऐसे ही क्वेश्चन क्या आ सकता है आपका, जो हमने एक प्रोग्राम लिखा है। तो ये सारी स्कीम्स पूछी जाती हैं, इसलिए मैं मेंशन कर रहा हूँ। स्कीम India का पहला Organic स्टेट है, उसके इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक बेनिफिट्स क्या है। तो नाउ यू कैन राइट कि हमें क्या लिखना है। ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं, तो क्वेश्चन टफ नहीं है, हम सारे क्वेश्चन बना सकते हैं। देन ये गवर्नमेंट ने क्या पॉलिसी ली है Food Processing सेक्टर को चैलेंज ख़त्म करने के लिए, तो मीन्स गवर्नमेंट के स्टेप्स लिखने हैं आपको। तो आप देखिए हमने चार पांच स्टेप्स लिखे हैं, आप उनको एक्सप्लेन कर देंगे तो आपका सारा आंसर बन जाएगा। और सिमिलर यहाँ भी क्वेश्चन आया था किस प्रकार से food processing unit socio economic status गरीब किसानों का बढ़ा सकती है, how it can uplift the socio economic status of poor farmers. तो you can also write this answer. तो ये इतने सारे क्वेश्चन हैं जो मैं लेके आया हूँ, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो ये टॉपिक हमेशा एग्जाम में आता है and you can write all answers. तो अगर आप इस वीडियो को देख के भी जाएंगे तो आपसे सारे आंसर बन जाएंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को आप डेटा ज़रूर याद रखेंगे, इस वीडियो का जो डेटा है और जो ट्रेंड्स है ये आपको नहीं भूलना है कहीं भी, ये काम आएगा एग्जाम में आपको। और जो अगला वीडियो मैं लाऊंगा वो आपका सोशल चेंज पे या फिर सोशल इंफ्रा पे या क्लाइमेट चेंज किसी टॉपिक बना लूँगा जो मुझे ठीक लगेगा। तो वीडियो आपको कोई भी आपने देखा, कोई भी डाउट्स आपको आते हैं, कोई भी क्यूरीज आती हैं, तो आप मुझे मेरी Telegram आईडी मैंने दी है, आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो वहाँ पे भी आप मुझे मेल कर, मीन्स आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और मेरा Telegram ग्रुप आप UPSC by Amit sir join भी कर सकते हैं। ओके, तो आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.